उत्तर प्रदेश में चुनाव बड़े दिलचस्प मोड़ पे है और मैं समझता हूं कि सभी पार्टियों ने अपनी पूरी ताकत झोंक रखी है। अनुराग ठाकुर जी जब से यहाँ के सह प्रभारी बने हैं तब से इन्होंने पूरा समय उत्तर प्रदेश में ही दिया है। मैं समझता हूं कि उत्तर प्रदेश का कोई ऐसा जिला नहीं बचा होगा जहां पे अनुराग ठाकुर की सभा न हुई होगी या वहां के लोगों से संवाद न हुआ होगा। हम लोग इस समय बनारस में हैं और बनारस के उस रिंग रोड पर आपको लेके चलेंगे जिसकी पूरे दुनिया में बात होती है। ये बात इसलिए होती है क्योंकि जिस तरीके से वो बनाया गया है वो अपने आप में काबिल तारीफ है और शायद यही कारण है कि भारतीय जनता पार्टी बनारस और प्रदेश में विकास के नाम पर चुनाव लड़ी। सर, इंडिया न्यूज में आपका बहुत स्वागत है सर।
बहुत बहुत आभार आपका।
और शायद हम लोग की जो यात्रा शुरू हो रही है वो रिंग रोड से शुरू हो रही है और रिंग रोड पे मैं भी और जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी बात कर रही है कि भाई हम जो है परिवारवाद में यकीन नहीं करते, हम माफियावाद में यकीन नहीं करते और हम लोगों को बरगलाने में यकीन नहीं करते। मुझे लगता है कि ये जो रिंग रोड है ये उसकी एक बानगी है कहीं ना कहीं।
मैं कहूँगा कि राजनीतिक दल अलग-अलग वायदे, घोषणाएं चुनावों के दौरान करते हैं, सत्ता में आते हैं तो उनमें से पूरे कितने कर पाते हैं।
जी।
कम से कम आज मैं पाँच साल के बाद कह सकता हूं कि हमारे उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने अपने हर साल की उपलब्धियों को भी गिनाया और पाँच साल पूर्ण होने से पहले जब चुनाव आए तो पाँच साल की उपलब्धियों को भी जनता के बीच में गिनाया।
जी। जी।
और जो हमने उस समय संकल्प 2017 में लिया था कि गुंडा राज भ्रष्टाचार मुक्त उत्तर प्रदेश करेंगे, महिलाओं को सुरक्षा, सम्मान और अधिकार देंगे और जो बाकी संकल्प लिए थे वो पूरा करने का काम किया है। रोजगार 70 लाख देने की बात की थी स्वरोजगार की, तो ये रोजगार स्वरोजगार 70 लाख की बजाय 3 करोड़ तक देने का काम किया है और बगैर भय, भ्रष्टाचार और भाई भतीजावाद के रोजगार देने का काम किया है।
जी। सर।
तो हम तो कह सकते हैं सिर उठाकर कि उत्तर प्रदेश के गरीबों को 43 लाख पक्के मकान भी बना कर दिए, हर घर को बिजली भी दी, एक करोड़ छियासी लाख बहनों को हमने रसोई गैस के सिलेंडर भी उज्ज्वला योजना में दिए। और तो और
जी।
जो 5 लाख का इलाज है आयुष्मान भारत योजना में वो भी मुफ्त में 15 करोड़ लोगों को दिया और 15 करोड़ लोगों को ही महीने में 2 बार मुफ्त में राशन देने का काम भी आपदा के समय भी किया है।
जी।
और अब हर घर को नल, नल से स्वच्छ जल देने का काम करेंगे। यहाँ तक कि मैं आपको कहना चाहता हूँ कि जहाँ 15 मेडिकल कॉलेज थे 2017 से पहले, बढ़ाकर 59 मेडिकल कॉलेज कर दिए हैं।
जी।
21,000 किलोमीटर सड़कों का निर्माण किया। केवल एक एक्सप्रेसवे था, 5 एक्सप्रेसवे बनाने का काम किया है और मेट्रो अब 9 शहरों तक चलनी शुरू होगी। इसके अलावा अगर दो अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट थे तो पाँच अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट करने का काम भी हम किया है। ये सारी बातें जो हैं, चाहे काशी विश्वनाथ धाम बनाने की बात हो या विंध्यवासिनी धाम को हम बना रहे हैं, अयोध्या में भव्य राम मंदिर बन रहा है, कुशीनगर का हवाई अड्डा बना है, ये सारी की सारी कड़ियाँ जोड़ती हैं कि हमने विकास किया है, लोकल डेवलपमेंट की है, फ्लाईओवर सड़कों से लेकर बाकी सुविधाओं को देने का काम किया है। अब इनसे पर्यटन को ही बढ़ावा मिलेगा। कुछ लोग धर्म से जोड़कर देखते हैं, हम लोग सांस्कृतिक धरोहर को बचाने का और संवारने का और सौंदर्यकरण करने का काम कर रहे हैं और उसी के माध्यम से रोजगार स्वरोजगार के अवसर भी पैदा कर रहे हैं।
अनुराग जी, एक बयान में आपका देख रहा था, dimple yadav ने एक बयान दिया, भगवा को उन्होंने मोर्चे के साथ उसकी तुलनात्मक जो है तुलना की और इत्तेफाक से उस सभा में मैं था, सिराथू में उनकी सभा थी, जया बच्चन भी थी उसमें, तो उन्होंने कहा कि जो मोर्चा लग जाता है, यानी बाबा जी किस रंग के कपड़े पहनते हैं, तो बहुत देर तक तो वो सोचती रही, उनको समझ भी नहीं आया। फिर उन्होंने कहा कि जो जिस जैसा लोहे में मोर्चा लगता है ना उस रंग का, और उसको उन्होंने भगवा कहा। तो ये, ये जो इस तरह की, की जो बातें आती हैं या आ रही हैं, वो राजनीति को किस तरफ लेके जा रही हैं?
जो लोग सिंदूर, बिंदी, चूड़ी सबका तिरस्कार और अपमान करते हैं, वो भगवे का अपमान करने से भी पीछे नहीं रहे। और दुर्भाग्य ये है, वो भगवे की शान को समझते नहीं है। भगवा जो है तिरंगे की शान है भगवा, सूर्योदय का रंग है भगवा, स्वामी विवेकानंद के वस्त्र का रंग है भगवा, महाराणा प्रताप और शिवाजी महाराज के झंडे का रंग है भगवा। मैं भगवाधारी हूं और हम सब भगवाधारी हैं।
तो ये, ये जो बयान जी
और ये इनको महंगा पड़ेगा, ये बौखला गए हैं अपनी करहल की हार को देखकर, इसलिए इस तरह की बयानबाजी पर आए।
अनुराग जी, हम लोग रिंग रोड पे आ गए हैं, ये शानदार, अ, रिंग रोड है। मैं चाहता हूँ ये जरा ये जो गिलास का, अ, हाँ पानी का गिलास हम चाहते हैं कि इसको रख दिया जाए, क्योंकि देखिए ये, ये गिलास हमें दो बातें बताता है।
अच्छा, पानी का गिलास चाहते हैं आप?
एक तो आधा से ऊपर गिलास भरा हुआ है, जो आशा का प्रतीक कहीं ना कहीं नजर आता है, हमें समझ में आता है, और भाजपा को भी समझ में आ रहा है कि भाई ये जो गिलास है वो आगे के लिए आपको किरण दिखाने का काम कर रहा है। लेकिन हम बात इसलिए इस रोड की कर रहे हैं, मैं अपने कैमरामैन से कहूंगा कि जरा सा रोड आगे का दिखाए, आप एक बार आगे का जरा रोड दिखाना कि ये रिंग रोड जो है ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सांसद बनने के बाद बना है। और मैं आपको बता दूं कि इससे जो है एयरपोर्ट से बनारस की कनेक्टिविटी इतनी शानदार हो गई है जिसके बारे में कहा नहीं जा सकता। और देखिए आप किसी भी सड़क पे जाइए, ये कमाल है, आप देखिए पानी हिल रहा है लेकिन उसमें बहुत ज्यादा कंपन नहीं है, ये कमाल है। अनुराग जी, ये, ये अपने आप में कमाल है और शायद इसी विकास की आप बात कर रहे हैं।
देखिए, मोदी जी का विकास का गुजरात का मॉडल चर्चा में रहता था 2014 के चुनाव से पहले।
जी।
मुझे कल जब मैं,
और अनुराग जी, मैं देखिए, ये देखिए, ये गाड़ी हमारी सड़क पे चल रही है और ये पानी देखिए।
ये ये वाकई ये कमाल की बात है।
ये ये स्थिरता भी है और मैं कह कहना चाहता हूँ स्टेबिलिटी जो है और सड़क का जो काम हुआ है, क्वालिटी का गुणात्मक भी हुआ है, तो इसका लाभ क्या मिलता है?
हम्म।
लाभ यही मिलता है कि आप मान लीजिए पानी का गिलास हमने उठाया, हमने पिया, अब बाकी सड़कों पे आपको पी के खाली करके रखना पड़ता है।
जी जी। हम्म।
लेकिन यहाँ पर उत्तर प्रदेश में जहाँ पर हम मोदी जी के क्षेत्र में आए हैं, वहाँ के अगर आप रिंग रोड पर जाएंगे, एक तो काशी की जो पतली भीड़ी गलियां थी उनको चौड़ा सुंदर कर दिया गया, अंदर सड़कों का निर्माण हुआ, वहाँ पर फ्लाईओवर्स बने और अब ये एक्सप्रेसवे जो बनाया गया है और इसके साथ ये जो रिंग रोड बनाया गया है, ये अपने आप में लाइफलाइन हमारे शहर की हुई है।
हम्म। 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 जी। हम्म। जी। हम्म।
और मैं आपको कहना चाहता हूँ इससे बहुत बड़ा लाभ हुआ है, क्योंकि जो संख्या है काशी विश्वनाथ को देखने की, धाम को देखने की, बाबा के दर्शन करने की, बहुत बड़ी है और ये बढ़ गया है बहुत।
जी। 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 अनुराग जी, एक <laughs> नहीं एकदम रख दीजिए।
आप पानी पियेंगे तो नहीं, मैं रख देता हूँ उसको।
मैं समझता हूँ कि ये ये एकदम आ, आ, इतना गाड़ी इतनी तेज चलने के बाद भी अगर एक गिलास में पानी जिस तरीके से हिलना चाहिए नहीं हिल रहा है, तो इससे यही बताता है कि भाई क्या विश्वास है और किस विश्वास के साथ, किस नजर के साथ ये सड़क बनाई है।
चलिए
अनुराग जी, विपक्ष का ये लगातार आरोप है कि भारतीय जनता पार्टी ने जो है खूब ढेर सारे लोगों को सपने दिखाए। विपक्ष ने इस बार देखिए 200 यूनिट बिजली फ्री देने की घोषणा कर दी। मैं एक अखिलेश यादव की एक सभा में था, उन्होंने यहाँ कहा कि भाई हम जो है छात्रों को 1 लीटर पेट्रोल फ्री में देंगे और ऑटो वाले को हम 3 लीटर पेट्रोल। ये जो मुफ्त की राजनीति शुरू हो गई है, उस पे आपका क्या रिएक्शन है?
देखिए, दंगा भड़काने वाले लोग हैं ये लोग। हर चौथे दिन दंगा होता था, अपराधियों को, आतंकियों को शरण देने का काम होता था, आतंकवादियों के मुकदमे वापस लेने का काम अखिलेश जी के समय होता था। रंगेश जहरीली शराब बेचता है तो रंगेश यादव अखिलेश यादव का क्या साथ है? देखिए, सब बहुत बड़े प्रश्न चिन्ह अखिलेश जी के ऊपर खड़े करते हैं कि उनकी सोच वही पुरानी है, वही पुरानी सपा है, वही हवा है, वही सपा है, जनता जिनसे खफा है, मन बना लिया करना बिन को दफा है।
हम्म। हम्म।
और 10 मार्च को अखिलेश जी भी कहेंगे ईवीएम बहुत बेवफा है।
<laughs> जी।
और मैं इसलिए सब कह रहा हूं कि अखिलेश जी के पास मुद्दे नहीं हैं।
हम्म।
एक और योगी जी मोदी जी ने 43 लाख पक्के मकान बनाए, 1.5 करोड़ बिजली के कनेक्शन दिए, उज्ज्वला सिलेंडर मैंने आपको सब बताया, उस तरह से करके दिया।
जी। जी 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 जी।
काशी में आप देखिए टाटा कैंसर अस्पताल से आता से साथ साथ क्रूज की बात कर लें, सड़कों के चौड़ीकरण की बात कर लें, शिक्षण संस्थान की बात करें, ढेरों काम यहाँ पर आसपास किए हैं।
हम्म हम्म।
अब सपा के समय क्या हुआ?
वो अपने आप में एक सवाल खड़ा करता है। कुछ नहीं हुआ जी, जमीन तक अधिग्रहण नहीं हो पाते थे, ले नहीं पाते थे। आज काशी विश्वनाथ धाम प्राचीनतम शहर जो दुनिया का है, काशी उसमें बना है, लेकिन आधुनिक सुविधाओं से लैस हुआ है।
बड़ा कॉरिडोर आपने बनाया अनुराग जी। उसके अलावा ये आपके ऊपर जिस तरीके से देखिए, अगर आप अखिलेश यादव की बातों को सुने, अलग-अलग जगहों पे उन्होंने अलग-अलग बातें कही। इस बार उन्होंने, जैसे आपने कहा कि इस बार नई सपा बनाने की बात करें और आगे आपने उसकी व्याख्या भी कर दी, लेकिन अनुराग जी उनका ये भी कहना है कि इस बार जो उनका गठबंधन है, वो कह रहे हैं कि पूर्वांचल में हमारा गठबंधन बड़ी ताकत के साथ लड़ रहा है और हम लोग जो है इस बार पटकनी देने का काम करेंगे। आपको क्या लगता है कि जो गठबंधन है कितना कारगर होगा ये?
अगर गठबंधन इतना ही कारगर था तो 2019 में क्यों नहीं जीते? इससे ज्यादा दल थे। और 2022 में भी आखिरकार स्वामी प्रसाद मौर्य जी को नौटंकी क्यों करनी पड़ती है
हम्म,
और फिर सीट क्यों बदलनी पड़ती है? अखिलेश जी को करहल से क्यों चुनाव लड़ना पड़ता है और फिर नेताजी को क्यों याद करना पड़ता है?
हाँ,
पाँच साल तो पिता को याद नहीं किया
हम्म।
और पिता ने भी ऐन मौके पर पुत्र का नाम नहीं लिया।
<laughs> तो आप ये कहना चाहते हैं कि ये सारी चीजें मिली भगत है, मतलब हार के डर से अखिलेश यादव करहल चुनाव लड़ रहे हैं।
देखिए, अगर हार का डर नहीं होता तो फिर उन्होंने पहले दिन जो कहा था कि मैं नॉमिनेशन करूँगा और फिर वोट डालने आऊँगा। देखिए कितना समय निकल गया चुनाव में, चार दिन तो उनको अपने करहल में ही शाम को जाना पड़ा, रात भी वहीं बितानी पड़ी।
जी जी।
और अगले दिन नेताजी को भी बुलाकर भाषण करवाना पड़ा। ये डर था। एसपी सिंह बघेल जी ने उनको वहां पर पूरा टाइट करके चुनाव लड़ा है और आप नतीजे भी आएंगे तो आप बहुत आश्चर्यचकित नहीं होंगे।
अनुराग जी, यहाँ पे सारे नेता हैं, प्रधानमंत्री जी ऑलरेडी पूरे पूर्वांचल में जो है पूर्वांचल में डेरा डाले हुए हैं। अनुराग जी, एक चीज और मैं समझना चाहता हूँ, ममता बनर्जी को लेके कल काले झंडे दिखाए गए हैं, ममता का बयान मैं पढ़ रहा था, उन्होंने कहा मैं डरने वाली नहीं हूँ, मैं यहीं रहूंगी।
देखो, जो डराने वाले हैं, जिनके अपने राज्य में कार्यकर्ताओं की हत्या होती है, भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं की, और ममता जी को उस पर कोई शर्मिंदगी नहीं होती। भ्रष्टाचार में डूबी टीएमसी की वो मुखिया के रूप में आती हैं, नंदीग्राम से चुनाव हार जाती हैं और यहाँ पर बाबी, बाबा के नंदी से वो क्या उम्मीद करती हैं कि आशीर्वाद देंगे? नहीं देंगे, क्योंकि उत्तर प्रदेश के लोगों को गुंडा उन्होंने कहा है।
और उत्तर प्रदेश के लोगों को गुंडा कहने वाली किस मुंह से वोट मांगने आई है उत्तर प्रदेश में? उत्तर प्रदेश के लोग मुंह तोड़ जवाब देंगे, ममता बनर्जी जी और अखिलेश यादव जी की सफाई यहाँ से करेंगे।
चलिए अनुराग जी, हम लोग 10 तारीख को इस बात का इंतजार करेंगे कि आखिर भारतीय जनता पार्टी जिस लक्ष्य के साथ चली है वो लक्ष्य पाने में कितना कामयाब रहती है। और मैं ये भी कहना चाहूँगा कि अनुराग ठाकुर ने शानदार मेहनत की है पूरे उत्तर प्रदेश में। मैं समझता हूँ कि आ, मैं लगातार अनुराग जी पे हमारी नज़र थी और हर जिले से हाँ जी हाँ जी जी
नहीं, इस पे, इस पे मैं आपको जरूर कहना चाहूँगा, ये मेहनत मेरी नहीं है जी, ये भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं ने जमीनी स्तर पर भाजपा की उपलब्धियों को जन जन तक पहुंचाने का काम किया है। मोदी जी के नेतृत्व में जो उत्तर प्रदेश को एक नई दिशा मिली है, योगी जी ने जो केंद्र की योजनाओं को लागू भी किया और कानून व्यवस्था को और सुदृढ़ करने का काम किया है, गुंडा अपराधी माफिया मुक्त करने का काम किया है और विशेष तौर पर अखिलेश जी के चार यारों उसे मुक्ति दिलाई।
जी हम्म।
अखिलेश के चार यार, आतंकी, गुंडा, माफिया और भ्रष्टाचार, इन चारों से मुक्ति दिलाई है।
हम्म। जी हम्म।
और आप देखिए, आपने कहा था गाड़ी चल रही है, पानी का गिलास पड़ा है, वैसे ही पड़ा है और तेजी से गाड़ी चल रही है, फ्लाईओवर पे भी चल रही है।
हाँ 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 जी नहीं, गति अवरोधक है उस पर भी चल रही है।
तो ये अपने, हाँ, ये तो भी स्पीड ब्रेकर थे, उसके ऊपर भी, उसके बावजूद भी तो ये ठहराव है और ये ठहराव और निरंतरता सरकार की भी उत्तर प्रदेश में बनी रहेगी।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली इसीलिए मैंने कहा। जी ग्लास स्थिर है जी
मोदी जी के आशीर्वाद से योगी जी ने बहुत काम किया है, वो उत्तर प्रदेश की जनता एक बार फिर कमल का बटन दबाकर जिताएगी। जहां तक मेरी बात है, मैं सह प्रभारी था चुनाव का, मेरी जिम्मेदारी है और मैं जन जन के बीच में जाने का मैंने प्रयास किया, लेकिन कुल मिलाकर ये मोदी जी की ही लोकप्रियता है जिसके कारण हमारा यहाँ पर ये लाभ मिल पाया है।
जी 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 चलिए अनुराग जी, मैं कहता हूँ कि ये पानी जो है आप पी सकते हैं। मैं इसमें एक चीज़ और जोड़ देता हूँ कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का विजन और योगी आदित्यनाथ का एग्जीक्यूशन और अनुराग ठाकुर का जो टीम वर्क था, मैं समझता हूं कि जब हम कोई बहुत बड़ी लड़ाई के मैदान में होते हैं तो मैं समझता हूं कि एक एक कार्यकर्ता उतना ही महत्वपूर्ण होता है जितना नेता होता है, और कोई भी बड़ा लक्ष्य आप तभी हासिल कर सकते हैं जब नेतृत्व आपका सशक्त हो। 10 तारीख को हमें इंतजार होगा कि आखिर रिजल्ट क्या कहता है, लेकिन ये चुनाव बड़ा दिलचस्प है। मैं अरविंद चतुर्वेदी, India news, Banaras, उत्तर प्रदेश।